यहां पर मैं कोर्सेट की चार पेटर्ण और लग लग दिखाने वाले हूँ डबल कोलर कोर्सेट मेना फर्स्ट वाला कोर्सेट है यहां बटन पट्टी लगाई हुई है डबल कोलर दिया हुआ है फर्स्ट बटन दिया है वो बहाँ से दिख रहा है यह बटन पट्टी लगाई हुई है यह स्लीव है स्लीव में भी पट्टी लगाई हुई है और वहां बारिक पट्टी लगाई हुई है और हीप की जगह से ओराउंडिंग दिया है डबल को लग दिया है एल्बो स्लीव दी है वहां भी पट्टी लगाई हुई है यह बटन पट्टी लगाई हुई है अलग से लगाई हुई है तो कि बटन अंदर से अंदर कवर हो जाता है और उपर से अप है और नीचे से डाउन है यह पीछे की तरब से डाउन है आम होल है आम होल ठीक तरब से दिया हुआ है यहां से मैंने कुमर की फिटिंग दी है एल्बो स्लीव दिया है एक कोटन का पैंट है कोट सेट का पैंट है और पैंट का वो सीधा रखा है क्योंकि कोट सेट का पैंट खुला ही रहता है और यहां पर बारिक पट्टी दी है और कट दिया हुआ है और आगे की तरब से बेल्ट दिया है टॉक्स दिया हुआ है ताके आगे की फिटिंग अच्छे आए और पीछे की तरब से वो लास्टिक दिया है साइड में क्लिप दी हुई है और चेंद दिया है और पॉकेट दिया है पॉकेट में भी चेंद लगाई हुई है और निच्छे की तरब से जो कट दिया हुआ है और ऑवरलग भी दिया है बारिक पट्टी लगाई हुई है, अब पिछे की तरब से वह क्रोच दिया हुआ है ताकि हीप क्रोच बढ़ा दिया हुआ है ताकि हिप की जगह से क्रोच बढ़ा रहता है क्योंकि खीचाव नहीं आती है। और सिलाइ भी स्ट्रेट दी हुई है और कंप्लीट हो गया है अभी डबर कोलर कोट सेट सिंगल कोलर कोट सेट यह प्रिंट बाला कोट सेट है सिंपल कोट सेट है और आधी बटन पट्टी लगाई हुई है और कोट सेट का सिंगल कोलर लगाया हुआ है और स्लीव में एक बारिक पट्टिक दी हुई है कट दिया हुआ है हिप की जगह से डबल एक्सल साइज दी है स्लीव 3-4 दिया हुआ है और कमर की तरब से नम्य टक्स लगाय। ताक कमर की फिटिंग अच्छी बीठ है यहां से कवर्स से लए दी हुई है कोलर का आमःम वल की फिटिंग अच्छी दरब से आई हुई है अब प्रिंट कोसेट का वो पूरी तरह से कॉलर को पूरी तरह से वो कवर से ले दी हुई है अब उसका पैंट है पैंट 42 साइज का है पैंट में पूरा लास्टिक लगाया है यहां हिप की जगह से मैंने लूजिंग छोड़ा है ताकि डॉबल एक्सेल की लूजिंग आती है पूरा इस लास्टिक दिया है ताकि पहने में आसानी हो धरसिलाई दी हुई है यहाँ पे पोकेट लगाया है पोकेट में भी जीप दी हुई है यहाँ बारिक-पटी लगाई हुई है मोली पे बारिक-पटी लगाई हुई है और पिछे की तिरफ से बड़ा क्रोच दिया है क्योंकि फुटी टू साइज के हिप्स बड़े होते हैं इसलिए पहने में दिक्कत ना हो यहां पर बारिक पटी लगाई हुई है यहां पर अप दिया हुआ है ताकि हिप बड़े साइज हुआ काओ तो उसे ठीक तरह से बैठ जाए इसलिए अब तीसरा कोट सेट है पूरा पैटन वाला कोट सेट है फुल स्लीव का यहां पर बटन पटी लगाई हुई है यहां पर फुल स्लीव की हुई है यहां पर मैंने पैटन लगाई हुई है यहां पर मैंने पैटन लगाई हुई है राउंडिंग दिया है पूरी बारिक पटी लगाई हुई है और पिछे की तरप से मैंने यहां पर वो मोली की दो धार सिलाई लगाई हुई है गाच बटन किया हुआ है यहां पर मैंने कमर का फिटिंग दिया है यहां पर वो फिटिंग अच्छी तरह से बीच से इसलिए मैंने यहां पर वो तक्स दिये हुए है यहां पर राउंड शेप दिया हुआ है और बारिक पटि लगाई है यहां पर मैंने कवर सिलाई दिये है यहां पर कोड़ सेट का पैंट आया है यहां पर कोड़ सेट के पैंट में मैंने आगे की दरब से वो स्प्लिप्ट की एक सिलाई लगाई हुए पैटन की दरब से यहां पर कट लगाया हुआ है और बारिक पटि लगाई है छोटा सा कट है यहां पर मैंने पैटन की वो क्लिप्स लगाई है पूरा सीधा रखा है क्योंकि यहां से कोट्सेट का पेंड का लूजिंग होता है यह पीछे की तरप से वो लास्टिक लगाया है हूँक दिया हुआ है साइड में पोकेट दी है उसमें भी चीट डाले हुई है और आगे की तरप से मैं ने यहां पर अची तरह से वो पैटर्न वाली सिल्ए दी है और नीची की तरप से वह बारिक पति लगाया हुआ है और ओवर्लोग भी दिया है आगे की तरब से बेल्ट दिया है, पिछे की तरब से उस्लास्टिक दिया है और पूरा कोड़सेट पैंट रेडी है चोथा कोड़सेट वो सिंपल नेक वाला है छोटी सी बटन पटी है, तीन बटन लगाए हुए है चोटी बटन पट्टी लगाई हूई है और सिंगल कोलर है। एब अएक्सेल साइज का है। यहाँ पर बारिक पत्टी लगाई हूई है। वो स्लीव ठिरी फोर्स थें। 3-4 में डबल पत्टी हूई है। ठारसिलाय लगाई हूई है। और हिप की जगह से कट दिया हुआ है और नीचे की तरह स्काप की जगह बारिक पट्टी लगाई है आम होल का फिटिंग दिया है कमर का फिटिंग दिया है और पिछे की तरब से बो पिछे की तरब से मैंने यहां पे टक्स लगाया है ताकि कमर के फिटिंग अच्छी आए और कॉलर का में कवर सिलाई दिया है क्योंकि तीछे की तरब से सिलाई दिख रही रही है और कट दिया है दूनाब की तरब से पैंट है कोट सेट का एक ट्व एक्सल है यहां आगे की तरब से मैंने टक्स लगाया है और आगे की तरब से बेल्ट दिया है क्योंकि लूजिंग डाली है 42 आता है टू एक्सेल में और क्रोज भी बड़ा दिया है ताकि पहने में दिकत ना हो हिप का पूरा लूजिंग दिया है हिप के शेप में दिया है और नीचे का छोटा सा कास काप रखा है साइड में पोकेट लगाया है पोकेट में जीप लगाई हुई है और पिछे की तरफ से क्रोच बढ़ा दिया है ताकि डबल एक्सल साइज में इसकी साइज बढ़ी होती है इसलिए में ने क्रोच बढ़ा दिया है और पिछे की तरफ से लास्टिक दिया है ताकि पहनने में आसानी रहे हुग दी हुई है और जीप भी दिया है ताकि वहां से खुल जाए पहनने में दिक्कत ना हो वीडियो जो आपको पसंद आया है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेर करें